नमस्कार दोस्तों, SG Education YouTube channel पर आपका एक बार फिर से स्वागत है। पिछले वीडियोस पर आपने इतना प्यार दिखाया, उसके लिए दिल से शुक्रिया। आप ऐसे ही प्यार और सपोर्ट दिखाते रहो, मैं आपके लिए ऐसे ही मेहनत करता रहूँगा और शिक्षा से जुड़ी सभी जानकारी सबसे पहले विद प्रूफ पक्की खबर आपके सामने लेकर के आता रहूँगा। आज इस वीडियो में हम बात करेंगे HSSC की तरफ से बड़ी ब्रेकिंग अपडेट्स निकल करके आ रही है उसके बारे में, एचपीएससी की तरफ से भी बड़ी अपडेट निकल करके आ रही है उसके बारे में। सीएम ने एक बड़ा आदेश दिया दोस्तों, क्या आदेश दिया इस वीडियो में आगे आपको बताने वाला हूँ। ग्रुप एक छप्पन, ग्रुप एक दो छप्पन सत्तावन पुलिस ग्रुप डी रिजल्ट और ज्वाइनिंग के बारे में बात करेंगे कि क्या बड़ी अपडेट निकल करके आ रही है। युवाओं के लिए आज का दिन बहुत बड़ा होने वाला है, क्यों होने वाला है इस बारे में भी चर्चा करेंगे। तो वीडियो में सभी विषयों पर खुल करके विद प्रूफ पक्की खबर के साथ चर्चा करेंगे, तो वीडियो को पूरी ज़रूर देख लेना और अभी से वीडियो पर लाइक बनता है और चैनल को सब्सक्राइब करके रख लो। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं। सबसे पहले आज का दिन युवाओं के लिए बड़ा क्यों है वो आप सबको पता है। आज है 31 अगस्त और 31 अगस्त को सुबह आज सभी युवाओं को, सभी युवाओं के माता-पिता को कहाँ पहुँचना है? संग्रह स्थल रोहतक सेक्टर 6 में पहुँचना है। राजीव गांधी स्टेडियम के नज़दीक, राजीव गांधी स्टेडियम में पहुँचना है। गौशाला के पास में ये स्टेडियम है, तो आपको इस एड्रेस पे पहुँचना है। रोहतक सेक्टर 6, राजीव गांधी स्टेडियम, नज़दीक गौशाला, 31 अगस्त को सुबह 6 बजे यानी आज सुबह, सॉरी 10 बजे आपको पहुंचना है। क्या कहा जा रहा है? हरियाणा के लोग लुगाई सारी काकी ताई और म्हारे सारे बहन भाई, यानी कि जितने भी हरियाणा में लोग लुगाई है, जितनी काकी ताई है, जितने भी बहन भाई है, सभी को पहुंचना है आज। हरियाणा की सारी सरदारी ने हम हरियाणा के बेरोजगार युवा अपने संघर्ष का साथी बनाना चाहते हैं। सारी सरदारी को हम बताना चाहते हैं कि पाँच से पाँच साल से हम 7 से 8 एग्ज़ाम देने के बाद भी ज्वाइनिंग के इंतज़ार में हैं। सबसे प्रार्थना है कि आप सभी आकर अपने बच्चों के हाथ मजबूत करें। यानी कि दोस्तों आपको पता है हरियाणा में पिछले कई सालों से भर्तियां कंप्लीट हुई नहीं है। बहुत से ऐसे एग्ज़ाम हैं जिनको 12-12, 10-10 साल हो चुके हैं, जैसे ग्राम सचिव, पटवारी, जेबीटी टीचर। ये कुछ ऐसी भर्तियां हैं जिनको तो 12 साल से भी ज़्यादा होने को आ लिए हैं और अभी तक कोई एग्ज़ाम हुए नहीं। बार बार फॉर्म निकलते हैं, फॉर्म कैंसिल होते हैं, डेट आगे बढ़ाई जाती है, फिर एग्ज़ाम कैंसिल होते हैं। ऐसा ही सिलसिला लगातार चलता आ रहा है। और पिछले 5 साल से तो ऐसा है कि 7 से 8 एग्ज़ाम क्लियर करने के बाद भी बच्चों को ज्वाइनिंग नहीं मिली है। कुछ के साथ तो ऐसा भी हुआ कि ज्वाइनिंग होने के बाद भी उनको अब दोबारा से मेन सीईटी का एग्ज़ाम देना पड़ रहा है, आप सबको पता ही होगा। आगे देखिएगा दोस्तों, बहुत हो लिया पेपर कैंसिल व जुमला का व्यापार, 5 साल हो गए, इब तो ज्वाइनिंग दे दे सरकार।
ये जो नारा है ये उठेगा कि बहुत हो लिया आपका जो जुमला और ये जो व्यापार है, अब तो आपको सरकार को अब जो है ज्वाइनिंग देनी ही पड़ेगी। तो इस मामले को लेकर के सभी युवा इकट्ठे हो रहे हैं। आज यानी 31 अगस्त को सुबह 10 बजे राजीव गांधी स्टेडियम रोहतक सेक्टर 6 में। तो आप सभी से हाथ जोड़ के यही विनती है, सभी पहुंचिएगा, शांतिपूर्वक वहां पर आपको प्रदर्शन करना है, धरना देना है, शांतिपूर्वक करना है जो भी करना है, क्योंकि दोस्तों आचार संहिता चल रही है, कानून से ऊपर कुछ भी नहीं है, लेकिन आप ज़रूर पहुंचिएगा। जितनी ज़्यादा संख्या पहुंचेगी उतनी ही ज़्यादा संभावना है कि आपकी मांग है वो मान ली जाएगी, चाहे वो सरकार हो चाहे चुनाव आयोग हो। तो कोशिश ज़रूर करनी है, सभी को पहुंचना है, जो भी काकी काकी ताई ताऊ ताई लोग लुगाई जो भी है सभी को जाना है। ऐसा नहीं सिर्फ बच्चों को जाना है, बच्चों के माता पिता भी वहाँ पे पहुँचे। तो यही आप सबसे मेरी रिक्वेस्ट है। SG Education YouTube channel आप सभी आ, के लिए कामना करता है कि आप सबकी मांगों को जल्द से जल्द मान लिया जाए। अब बढ़ते हैं पॉइंट की तरफ। सबसे पहले अपडेट निकल करके आ रही है आज के न्यूज़पेपर की, देखिएगा दैनिक सवेरा न्यूज़पेपर की तरफ से। प्रदेश में बेरोजगारी का आलम यह कि युवाओं को सोशल मीडिया पर चलाना पड़ रहा है हरियाणा मांगे रोजगार अभियान, डॉक्टर सुशील गुप्ता। ठीक है दोस्तों, तो ये आप पार्टी से है और इन्होंने ये कहा है कि प्रदेश हरियाणा में बेरोजगारी का आलम इस कदर पहुंच चुका है कि सोशल मीडिया पर अब जो है युवाओं को हरियाणा मांगे रोजगार अभियान चलाना पड़ रहा है। जैसा कि आप जानते हैं, अभियान में 2.11 लाख ने किए ट्वीट, अब प्रदेश का युवा जाग चुका है, सुशील गुप्ता ने कहा है। यानी कि आपको पता है कि अब जो है 2.11 लाख ऐसे युवा है जिन्होंने ट्वीट किया था और हरियाणा मांगे रोजगार जो है यहाँ पर ट्रेंडिंग में लेकर के आए थे। तो आगे देखिए, ग्राम सचिव पटवारी जैसे पदों की भर्ती 12 साल से लंबित, डॉक्टर सुशील गुप्ता। यानी कि जो ग्राम सचिव हो गए, पटवारी हो गए, ऐसे कुछ पद है जिनकी 12 साल से भर्ती हुई नहीं है। तो दोस्तों काफ़ी बुरा हाल है फिलहाल रोज़गार के मामले में हरियाणा में। तो इस पर खुल करके बोला है आप पार्टी के डॉक्टर सुशील गुप्ता ने। इन्होंने क्या कहा है, आम आदमी पार्टी के प्रदेश प्रदेश अध्यक्ष डॉक्टर सुशील गुप्ता ने बेरोजगारी के मुद्दे पर बीजेपी सरकार को घेरा। उन्होंने कहा कि बीजेपी सरकार ने हरियाणा को पूरे देश में बेरोजगारी में सबसे पहले स्थान पर लाकर खड़ा कर दिया है। बीजेपी सरकार ने हरियाणा के युवाओं को कहीं का नहीं छोड़ा है। प्रदेश का युवा रोजगार की तलाश में दर बदर भटकने को मजबूर है। बीजेपी ने 10 साल हरियाणा में युवाओं को लटकाने के अलावा और कुछ नहीं किया। हरियाणा में बेरोजगारी का आलम यह है कि जब किसी ने उनकी नहीं सुनी तो युवाओं को हरियाणा मांगे रोजगार अभियान सोशल मीडिया पर चलाना पड़ा। इस अभियान में 2.11 लाख युवाओं ने ट्वीट किए। उन्होंने कहा कि बीजेपी सरकार ने युवाओं के साथ जो किया वो आ, किसी से छिपा नहीं है। ठीक है दोस्तों, विधानसभा चुनाव में प्रदेश का युवा बीजेपी से बदला लेने के लिए तैयार है। तो कुछ इस तरीके की यहाँ पर बात की गई है, क्योंकि बेरोजगारी के मामले में काफ़ी बुरा हाल हो चुका है दोस्तों, आप सबको भी इस चीज़ का पता है, सर्वविदित है दोस्तों ये तो। उसके बाद बात करते हैं बड़ी अपडेट की। तो अगली बड़ी अपडेट निकल करके आ रही है हरियाणा सरकार का बड़ा फैसला। मैंने आपने थंबनेल में पढ़ लिया होगा हरियाणा सरकार का जो बड़ा फैसला है उसके बारे में, तो वो यही फैसला है दोस्तों। अब हरियाणा लोक सेवा आयोग यानी कि HPSC, Haryana public service commission, आप जानते हैं हरियाणा में दो सरकारी नौकरी भर्ती करने के लिए आयोग बनाए गए हैं। एक तो है HSSC, Haryana staff selection commission, और एक है HPSC। तो ये HPSC की तरफ से बड़ी अपडेट निकल करके आ रही है कि अब हरियाणा लोक सेवा आयोग ग्रुप बी पदों की भी वेटिंग लिस्ट तैयार करेगा। ठीक है दोस्तों, ग्रुप बी के जो पद है उनकी भी अब जो है वेटिंग लिस्ट यहाँ पर तैयार कराई दी, कराई जाएगी। सरकार ने दो महीने पहले आयोग को भेज दिया है पत्र। HPSC ने तीन साल पहले पत्र भेजकर वेटिंग लिस्ट का किया था आग्रह। यानी तीन साल पहले HPSC ने वेटिंग लिस्ट के लिए पत्र भेजा था कि हमें वेटिंग लिस्ट जो जारी करने का मौका दिया जाए, तो अब जो है सरकार ने दो महीने पहले आयोग को मंजूरी दे दी है। तो इसमें डिटेल में पढ़िएगा दोस्तों क्या कुछ दिया गया है। हरियाणा सरकार ने अफसरों की भर्ती से संबंधित एक बड़ा फैसला किया है। हालांकि यह फैसला लगभग दो महीने पहले कर लिया था और दो महीने पहले हरियाणा लोक सेवा आयोग इसकी पालना करने के लिए भेज दिया गया था, मगर इस फैसले का असर आगामी होने वाले भर्तियों में दिखाई देगा। मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी ने ग्रुप बी अफसरों की सीधी भर्ती में वेटिंग लिस्ट तैयार करने के लिए कहा है। हालांकि हरियाणा लोक सेवा आयोग ने 2021 में वेटिंग लिस्ट तैयार करने का आग्रह पत्र हरियाणा सरकार को भेजा था, मगर तब सरकार ने HPSC के इस आग्रह को ठुकरा दिया था, लेकिन अब जो है इसको मंजूरी दे दी गई है। तो ये एक बड़ी अपडेट निकल करके आ रही है HPSC के द्वारा जो ग्रुप बी के लिए आपके जो भर्तियां निकाली जाती है उसमें वेटिंग लिस्ट भी डाली जाएगी। ठीक है दोस्तों, आगे देखिए क्या कहा गया है। HPSC ने प्रदेश सरकार से यह भेजी थी बैकग्राउंड। हरियाणा लोक सेवा आयोग ने 2021 में प्रदेश सरकार को आग्रह पत्र भेजा था। इसमें लिखा था मुख्य सचिव के अट्ठाईस दस उन्नीस सौ तिरानवे और सत्ताईस दो उन्नीस सौ अठानवे निर्देशानुसार आयोग H P H P S C द्वारा 25 रिक्तियों की संख्या के 25% के बराबर और 25 से 50 तक की रिक्तियों के लिए 15% के और 50 से अधिक रिक्तियों के लिए 10% के बराबर न्यूनतम दो अभ्यर्थियों की प्रतीक्षा सूची तैयार की जानी है। मूल सूची छः माह तक वैध रहेगी। इस दौरान विभाग रिक्तियों को भरने की प्रक्रिया पूरी करेगा। तो ये भेजा गया था और यहाँ पर जो हरियाणा सरकार है उसके द्वारा मंजूरी दे दी है दो महीने से। तो ये एक बड़ी अपडेट निकल करके आ रही है HPSC के लिए कि हरियाणा सरकार ने बड़ा फैसला लिया है। अब हरियाणा लोक सेवा आयोग ग्रुप बी के पदों की वेटिंग लिस्ट भी तैयार होगी। तो ये कुछ आज की मुख्य अपडेट्स थी। कैसी लगी कमेंट करके बताना। आप कौन सी खबर के बारे में क्या राय रखते हैं नीचे कमेंट ज़रूर कर देना। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलना है, ज़रूर करना है। नीचे लाल रंग का सब्सक्राइब बटन है, क्योंकि इस चैनल का उद्देश्य है आप तक सभी अपडेट स्टिक सही और सबसे पहले पहुंचे, तो इसलिए चैनल बनाया गया है। तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बिल्कुल फ्री है। नीचे लाल रंग का सब्सक्राइब बटन है, उसको दबा दो, उससे आपको जैसे ही नई वीडियो आएगी तो नोटिफिकेशन मिल जाएगा। मैं आपके लिए हर रोज़ जॉब व जॉब से जुड़ी हुई जानकारियाँ और साथ ही जो भी शिक्षा से जुड़ी हुई अपडेट निकल करके आती है, विद प्रूफ पक्की खबर लेकर के आता हूँ। तो हाथ जोड़ के प्रार्थना है, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।